तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हॉर्मोन आसंतुलन से गर्भधारण में हो सकती है ये परिशानी हॉर्मोन आसंतुलन का असर मैला के शरीप पर पड़ता है साथ ही इसके कारण गर्भधारण करने में समस्या होती है इसे मासिक धर्म समय पर नहीं आता और एमनोरिया की सिधी भी आ जाती है हॉर्मोन आसंतुलन और प्रेगनेंसी मा बनना हर महिला का सपना होता है लेकिन कई कारणों से महिलाएं गर्दारन करने में आसफल रहती है हॉर्मोन में आसंतुलन उनमें से एक है हॉर्मोन में संतुलन होना बहुत जरूरी है अगर किसी भी हॉर्मोन में आसंतुलन हो जाए तो गर्बधारन करने में परिशानी होती है गर्बधारन के लिए मासिक धर्म की भूमे का बहुत मैध्र पूर्ण होती है लेकिन estrogen hormone में आसंतुलन के कारण मासिक धर्म आन्यमित हो जाता है और गर्बधारन करने में समस्या होती है इसके अलावा अन्य होर्मोन जैसे जैसे follicle, उत्तेजग hormone, luteinizing hormone और progestron की भूमिका भी मेत्वपोर होती है गर्बधारन के लिए इन सब के बीच में संतुलन होना बहुत आविश्यक है तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि हॉर्मोन आसंतुलन से गर्बधारन में हो सकती है ये परिशान अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे like, share और comment करना ना भूलें और हमारे चैनल को आज ही subscribe कर लीजिए और साथ ही दिये गए bell icon को प्रेस कीजिए ठाकि आपको हमारी latest videos का notification daily मिल सके Thanks for watching this video, till then stay healthy and stay beautiful with me